Hi students, welcome to Disha Hindi classes. आज हम इस वीडियो में Charitra Sanghatan नामक पाठ पढ़ेंगे। इसके लेखक है बा, बाबू गुलाब राय। Charitra Sanghatan यानी कैरेक्टर बनाना, हमारा कैरेक्टर किस पर निर्भर होता है। हिंदी जगत के आलोचक तथा निबंधकार डॉक्टर गुलाब राय का जन्म सन 1888 में इटावा नगर में हुआ था। उनकी आरंभिक शिक्षा मैनपुरी में हुई है। ये संस्कृत, फारसी और उर्दू जानते थे। उन्होंने आगरा कॉलेज से B.A दर्शन शास्त्र में एमए और एलएलबी की उपाधि प्राप्त की। इसके बाद चार वर्षों तक उन्होंने छतरपुर महाराज को दर्शन सिखाया है और उनका ये हमेशा सरल साहित्य को प्रमुखता देते थे, जिससे हिंदी भाषा जन जन तक पहुंच सके। और इन्होंने रचना और निबंध दोनों ही क्षेत्रों में अपनी प्रतिभा का परिचय दिया गया है। और इन्होंने दो प्रकार की रचनाएं की है। एक जो है दार्शनिक है, दूसरा है साहित्यिक। साहित्यिक रचनाएं आलोचनात्मक है और दार्शनिक रचनाएं इनकी गंभीर अध्ययन का परिणाम है। इस पाठ से लेखक ने यह वर्णन किया है कि Charitra Sanghatan पर बल दिया गया है। लेखक के अनुसार मनुष्य अपने चरित्र के कारण समाज में विशेष स्थान रखता है। मैं जैसे कि अपने कैरेक्टर के हिसाब से उसको स्थान प्राप्त होता है समाज में। कैरेक्टर ही वो मन मानदंड है जो व्यक्तियों को आदरणीय बनाता है। आदरणीय यानी रेस्पेक्टेबल पर्सन बनाता है। धन, पद, विचार आदि बाहरी वस्तुएं है जो अस्थायी है। चरित्र ही एक ऐसी वस्तु है जो स्थायी है। आदर्श चरित्र का उद्घाटन इस निबंध में लिया गया है। इस पाठ में मनुष्य की विशेषता उसके चरित्र से ही होता है, जैसे कैरेक्टर बनाया जाता है चरित्र के कारण, यानी कैरेक्टर की ही उनका एक मनुष्य दूसरे से अधिक आदरणीय समझा जाता है। मनुष्य का आदर उसके पद, पद यानी पोजीशन, धन, दौलत और विचारधारा, विचारधारा अपनी सोच से, सोच से उसे उसकी कैरेक्टर को हम पता कर सकते हैं। परंतु ये सब स्थायी होते हैं। धन का आदर वही करेगा जिसे धनी से लाभ उठाने की इच्छा हो। जैसे रिच पीपल है, अगर उसे उससे कुछ काम है तो उससे ही उसे आदर करेगा, मतलब रेस्पेक्ट देगा। गरीब को रेस्पेक्ट नहीं देगा, क्योंकि गरीब से उसे कुछ आने वाला नहीं है। इसलिए जो धनी है धनी को ही आदर करेगा। विद्या का मान सज्जन अवश्य करते हैं। विद्या का मान जो पढ़े लिखे हैं अच्छे व्यक्ति ही विद्यावान विद्यावान लोगों की रेस्पेक्ट करते हैं। विद्या स्थायी होता है, परंतु वो जो चरित्र से युक्त हो। विद्या, धन तथा पद के होते हुए भी रावण अपने राक्षसी कर्म के कारण निंदनीय है। रावण रावण के पास क्या क्या है? विद्या भी है, धन भी है और पद भी है, पोजीशन भी है, परंतु उनके कारणों से, उनके गलत कार्यों से क्या हो गया, वह निंदनीय है, उसे कोई भी रिस्पेक्ट नहीं करते।
मनुष्य केवल विद्वान होने से वंदनीय नहीं होता, पढ़े लिखे से रिस्पेक्ट नहीं मिलता। हमारे अंदर कैरेक्टर भी कैरेक्टर भी अच्छे होने हैं, अपने आचार विचार भी हमें अच्छे रखने चाहिए, अच्छे काम करने चाहिए, तभी हमें आदर मिलेगा। मनुष्य का मूल्य उसके चरित्र में ही होता है। अब प्रश्न यह आता है कि चरित्र क्या है? चरित्र वह है कि ये क्या महत्व रखता है और कौन से गुणों इसमें सम मिल मिल है, किससे चरित्र बनता है, हमारे व्यवहार से संबंध रखता है। विनय, उदारता, लालच में नहीं पड़ना चाहिए हमें, और धैर्य, सत्य भाषण, वचन का प्रतिपालन करना चाहिए। कर्तव्य मतलब जो काम करते हैं वो काम करते रहना चाहिए। ये सब गुण चरित्र में आते हैं। चरित्र में इन बातों के अतिरिक्त और बहुत सी बातें होती है, परंतु ये ही मुख्य है चरित्र बनाने के लिए। ये सभी गुण अभ्यास से होता है और अभ्यास सत्संगति से होती है। सत्संगति मतलब अच्छी दोस्ती। जब हम अच्छी दोस्ती बनाएंगे तब भी हमारे गुण अच्छे गुण प्राप्त होंगे। बुरों के साथ हम दोस्ती करेंगे तो हम उसे उसके ही व्यवहार हम सीखेंगे। बुरी संगति जैसे आजकल के नौजवान बच्चे बुरे संगत में बहुत पड़ रहे हैं। मनुष्य जीवन का प्रभात जिसमें सब प्रकार की शक्तियों के विकास की संभावना होती है, वो विकास विद्यार्थी जीवन में ही व्यतीत होता है। मतलब जैसे हम स्कूल में रहते हैं, वहाँ से शुरू होती है हमारी चरित्र। जब हम अच्छे दोस्ती रखते हैं, अच्छों से जो दोस्ती पढ़े लिखे वालों से दोस्ती रखते हैं तो हम हमेशा पढ़ते रहते हैं, है ना। जो बुरे व्यवहार करते हैं, जो पढ़ा लिखा नहीं, पढ़ता नहीं, होमवर्क नहीं करता, अगर उससे हम दोस्ती करेंगे तो उसी के व्यवहार हम सीखेंगे। इस तरह विनय के बिना विद्या शोभा नहीं देता। जब हम पढ़ते हैं तो हमारे पास विनय भी रहना चाहिए, मतलब एक दूसरे से उल्टे जवाब नहीं करना है, सबकी बड़ों की आदर करनी चाहिए, छोटों को प्यार से देखना चाहिए, उसे विनय कहते हैं। विनय केवल विद्या को ही नहीं बल्कि धन और बल दोनों को भी शोभा देता है। भृगुजी भृगुजी ये ऋषि है जो एक प्रसिद्ध मुनि जो है वो शिव जी के पुत्र माने जाते हैं। भृगुजी उन्होंने एक बार क्या किया, विष्णु के वक्षस्थल पर लात मारा। तब भगवान ने पूछे कि तुम्हें चोट लगी तो नहीं महाराज, इस तरह। परंतु विष्णु भगवान जब क्रोधित नहीं हुए, क्यों? उनके पास आदर है, उनके पास सम्मान है, उनके पास विनय है, इसलिए उन्होंने क्रोध नहीं किया। आपके पैर में चोट तो नहीं आई, इस तरह उन्होंने भृगुजी मुनि से पूछा। विनय का यही उत्तम आदर्श है। विनयशील मनुष्य अभिमान के दोष से बचा रहता है। धन, बल और विद्या के होते हुए भी जो विनय प्रकट करता है उसे ही उसे कोई कायर नहीं कह सकता। कायर मतलब जो काम नहीं करता। विनय का अभाव एक प्रकार का खोखलापन प्रकट करता है। यदि विनयशील मनुष्य का समाज में प्रभाव कम हो तो इसमें विनयशील मनुष्य का दोष नहीं है। जीवन में अधिकांश ऐसे अवसर आते हैं जिस समय विनय से सगौ सगौरव कार्य सिद्ध हो सकते हैं। विनय के साथ साथ हमारे पास निरभिमान, मनुष्य जाति का आदर करना और सहनशीलता इत्यादि ये सब गुण हम में होनी चाहिए। अच्छे चरित्र बनाने के लिए हमें पहले क्या होना चाहिए? उदारता। उदारता वह है कि वह निसंकोच भाव से किसी को धन दे डालना ही नहीं, परंतु दूसरे के प्रति उदार भाव रखना भी है। उदार पुरुष हमेशा दूसरों के विचारों का आदर करता है और समाज में सेवक भाव से रहता है। दूसरा गुण है लालच। लालच नहीं दिखाना चाहिए, मतलब मुझे ही सब कुछ होना, इस तरह लालच के लालची नहीं बनना चाहिए। और लालच केवल धन का ही नहीं वरन हर प्रकार का होता है। जो लोग लालच से बच सकते हैं, अपनी इच्छाओं को रोक सकते हैं, वो ही शक्ति संपन्न तथा प्रभावशाली बनने में समर्थ होते हैं। दूसरा है धैर्य। कठिनाइयों को हमें चित्त को स्थिर रखना चाहिए और धैर्य से कठिनाइयों को पार करना है। मुश्किलों में भी हमें हिम्मत से रहना चाहिए। मनुष्य जीवन में कठिनाइयाँ कठिनाइयाँ आती रहती है, परंतु उसकी सामना हमें झेलना पड़ेगा, उससे सामना करनी चाहिए। मूर्ख लोग रोक कर करते हैं, रो कर करते हैं। कठिन से कठिन परिस्थिति में भी प्रसन्न रहना आत्मा की उच्चता का सूचक है। दू चौथा है सहकारिता। सहकारिता यानी हमें अकेले काम चलाना अत्यंत कठिन है, इसलिए क्या करना चाहिए? मनुष्य में एकता बनाए रखनी चाहिए और मनुष्य की एकता एवं समाज की स्थिति का मूल होता है। नेक्स्ट है सत्य बोलना चाहिए, हमें वचन का पालन करना चाहिए। जैसे कि हमेशा हमें सत्य बोलना चाहिए। जो काम हमने वचन दिया है किसी को तो उसका पालन भी करना चाहिए। जैसे कि मनसा वाचा कर्मणा होना चाहिए। जो कहे वही करे और जो कर सके वही कहे तथा कहकर फिर ना हटे। प्राण जाए पर वचन न जाए। इस तरह हमें आदर्श अपने सामने रखना चाहिए और हमेशा कर्तव्य परायण होना चाहिए। कर्तव्य वही है जो हम कर रहे हैं, वही है। कहना का अर्थ है कि अगर हम किताब पढ़ रहे हैं तो अपना पाठ याद कर रहे हैं तो यही हमारा कर्तव्य है। किंतु सामने के घर में आग लगी हो तो पाठ याद करने की अपेक्षा आग बुझाना हमारा कर्तव्य है। वास्तव में जो कुछ हमें करना चाहिए वही हमारा कर्तव्य है। कर्तव्य के पालन से ही हमारा आत्मगौरव रह सकता है। इन सभी सिद्धांतों के पालन से चरित्र संगठन की उन्नति होती है और हमेशा हमें समाज के लिए ही जो कुछ करना चाहिए उनसे कदापि ना हटना चाहिए। हमें हर एक की मदद करनी चाहिए। तो बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आपको यह पाठ समझ में आया हो आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने मित्रों को शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।